नमस्कार, आप देख रहे हैं Samachar Express और मैं आपके साथ नेहा वर्मा। दिशा रवि की जमानत पर तो देश के प्रगतिशील बुद्धिजीवी खुश हैं, लेकिन 1 लाख के इनामी लक्खा की गिरफ्तारी ना होने पर चुप क्यों? पश्चिम बंगाल में एक नेता की एवज में उसके दो मासूम बेटों को उठा ले जाने पर क्यों नहीं कोई प्रतिक्रिया दी जा रही? देश के प्रगतिशील माने जाने वाले बुद्धिजीवी अब सोशल मीडिया पर दिल्ली के अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश धर्मेंद्र राणा की जमकर प्रशंसा कर रहे हैं। ऐसे बुद्धिजीवियों का कहना है कि न्यायाधीश राणा ने सरकार के घमंड को सही आईना दिखाया है। उन बुद्धिजीवियों ने वे भी शामिल है जिन्हें कभी कभी भारत की न्यायपालिका स्वतंत्र नजर नहीं आती है। ऐसे बुद्धिजीवियों को अदालतों के कई फैसले सरकारी दबाव में नजर आते हैं। उल्लेखनीय है कि 23 फरवरी को न्यायाधीश राणा ने 26 जनवरी की दिल्ली हिंसा की आरोपी दिशा रवि को न केवल जमानत पर छोड़ने के आदेश दिए, बल्कि दिल्ली पुलिस की कार्यशैली पर भी सख्त टिप्पणी की। न्यायाधीश राणा ने कहा कि लोगों को सिर्फ इसलिए जेल में नहीं डाल सकते कि वे सरकार की नीतियों से असहमत हैं। हालांकि सब जानते हैं कि दिशा रवि ने स्वीडन की पर्यावरण कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग के साथ मिलकर सोशल मीडिया पर भड़काने वाले संदेश प्रसारित किए। 26 जनवरी को दिल्ली में जो कुछ भी हुआ उसे देश की जनता ने देखा। दिल्ली पुलिस के 400 जवान जख्मी हो गए। लाल किले पर हुए तांडव को भी सबने देखा। दिल्ली पुलिस ने जो धैर्य रखा उसकी देश भर में प्रशंसा हो रही है। न्यायाधीश राणा की टिप्पणी अपनी जगह है, लेकिन इस टिप्पणी की आड़ में सोशल मीडिया पर केंद्र सरकार को उपदेश और नसीहत देने वाले बुद्धिजीवी बताएं कि 23 फरवरी को ही पंजाब के भटिंडा में एक किसान रैली में भाषण करने के बाद 1 लाख का इनामी अपराधी लक्खा सिदाना कैसे फरार हो गया, जबकि दिल्ली पुलिस ने पंजाब पुलिस को पहले ही बता दिया था कि लक्खा रैली में आएगा। इसके बावजूद भी पंजाब की पुलिस ने उसे गिरफ्तार क्यों नहीं किया? क्यों पंजाब पुलिस रैली से फरारी के बाद भीड़ में लक्खा की गिरफ्तारी ना होने का बहाना बना रही है? इससे तो यही लगता है कि दिल्ली हिंसा का आरोपी कांग्रेस शासित राज्य पंजाब में धड़ल्ले से रैलियां कर सकता है।
इतना ही नहीं, पश्चिम बंगाल में जब भाजपा नेता राकेश सिंह अपने घर पर नहीं मिले तो कोलकाता पुलिस उनके दो मासूम बेटों को उठा लाई। बेटी चिल्लाती रही, लेकिन पुलिस वाले दोनों बच्चों को जबरन जीप में डालकर ले गए। क्या पिता की एवज में बेटों को उठाकर ले जाया जा सकता है? क्या यह उचित है? बंगाल पुलिस की नजर में राकेश सिंह दोषी हो सकते हैं, लेकिन उनके बेटों का क्या कसूर है? राकेश सिंह पर भी सीधा कोई आरोप नहीं है। हम आपको बता दें कि पिछले दिनों पुलिस ने 10 ग्राम कोकीन रखने के आरोप में पामला सिंह नाम की लड़की की गिरफ्तारी की थी। पामला का ही आरोप है कि राकेश सिंह ने साजिश कर उसे फंसाया है। पश्चिम बंगाल में किस तरह पुलिस का इस्तेमाल हो रहा है, यह किसी से छिपा नहीं है। भाजपा नेता राकेश सिंह के बेटों पर हुई कार्यवाही को बदले की भावना से प्रेरित बताया जा रहा है। 23 फरवरी को सुबह ही पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के सांसद भतीजे अभिषेक बनर्जी की पत्नी रुजीरा बनर्जी से सीबीआई के अधिकारियों ने कोयला तस्करी के प्रकरण में पूछताछ की। रुजीरा बनर्जी थाईलैंड की नागरिक है और आरोप है कि कोयले की ब्लैक मार्केटिंग करने वाले लोगों ने रुजीरा के विदेशी खातों में लाखों रुपए जमा करवाए हैं। क्या सीबीआई को ऐसे प्रकरण में पूछताछ का भी अधिकार नहीं है? सीबीआई के अधिकारियों ने पूरी शालीनता और पूर्व सूचना देकर घर पर ही रुजीरा से पूछताछ की, लेकिन ममता बनर्जी के इशारों पर काम करने वाली बंगाल पुलिस तो राकेश सिंह के मासूम बेटों को यूं ही उठा लाई। किसान रैली से लक्खा सिधाना की फरारी और राकेश सिंह के बेटों को दबोचने पर प्रगतिशील बुद्धिजीवियों को प्रतिक्रिया देनी चाहिए।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।